आपको भी धोखा हो गया ना कि ये गुलाब जामुन है, लेकिन ये सूजी से बनी हुई मिठाई है जो कि बहुत ही ज़्यादा नरम और सॉफ्ट बन कर के तैयार होती है। आज मैं बना रही हूँ रस भरी, बहुत ही इजी है इसे बनाना और ये सिर्फ़ और सिर्फ सूजी से बनती है। कुछ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिससे कि ये बहुत ही बढ़िया बनेंगी, ना फटेंगी ना बिखरेंगी और एकदम मुंह में घुल जाने जैसी सॉफ्ट बनेंगी। और बनाना बहुत ही ईजी है, तीन चार चीज़ों से ये मिठाई बन करके तैयार हो जाती है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर गैस पर एक पैन चढ़ा दिया, नॉन स्टिक का ही पैन लीजिएगा जिससे बिल्कुल भी चिपकेंगी नहीं। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ सूजी, तो एकदम बारीक वाली सूजी आती है ना, वही सूजी लेना है आपको, जिसे कि चिरोटी रवा भी बोलते हैं और एकदम बारीक होती है। तो ये मैंने लिया यहाँ पर एक कप भर करके। अब मैं इसी के साथ इसमें ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून घी। फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और चार से पाँच मिनट तक के लिए हम यहाँ पर सूजी को भूनेंगे। सूजी का कलर चेंज नहीं करना है, लेकिन हाँ इससे जो कच्चापन है ना वो निकल जाना चाहिए, इतना भुनना है आपको। तो एकदम लो फ्लेम पे ही भुनिएगा धीरे धीरे और मेजरमेंट एकदम परफेक्ट रखिएगा जिससे कि मिठाई ना बिल्कुल भी फटेगी नहीं ना बिखरेगी, बहुत ही अमेजिंग बनेगी। अब मैं यहाँ ले रही हूँ दूध, तो एक कप सूजी लिया था मैंने, तो दूध डालना है हमें यहाँ पर पूरे दो कप, लेकिन धीरे धीरे करके दूध डालेंगे, एक साथ पूरा दूध नहीं डालेंगे, फ्लेम को एकदम लो पे ही रखना है। तो एक कप मैंने यहाँ पर दूध ऐड कर दिया है, अभी मैं ये दूसरा कप ऐड कर रही हूँ। एक साथ पूरा ऐड कर दीजिएगा ना तो बहुत ज़्यादा लम्स पड़ जाएंगे, फिर आपको मिक्स करने में प्रॉब्लम होगी। स्पैचुला से मिक्स कीजिएगा जिससे कि इसके जो गुठलियाँ पड़ती जाएंगी ना वो साथ ही साथ मतलब अच्छे से सॉफ्ट होती जाएंगी। फ्लेम को एकदम लो रखना है, मैं बार बार बोल रही हूँ, और सूजी को यहाँ पर अच्छे से हमें पकाना है। बाकी का मैंने आधा कप ऐड कर दिया, टोटल दो कप दूध इसमें चला गया है। स्टार्टिंग में इसमें लम्स पड़ेंगे, लेकिन घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे पकेंगी और दूध जैसे जैसे सूखेगा ना, इसका जो लम्स है ना वो खुद ब खुद हटने लगेगा। मैंने इसमें एक चुटकी केसर ऐड कर दिया है जिससे कि इसमें हल्का सा कलर और फ्लेवर आ जाएगा। आप चाहें तो यहाँ पर हरी इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए स्पैचुला से इस तरह से दबाते हुए मिक्स कीजिएगा जिससे इसमें जो भी गुठलियाँ लम्स वगैरह पड़े हैं ना वो धीरे धीरे हट जाएंगे। जब दूध हमारा पूरा सूख जाए, मिक्सचर यहाँ पर इकट्ठा होने लगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मिश्रण है कैसे एकदम इकट्ठा सा हो गया है, ड्राई सा हो गया है। तो मैंने यहाँ पर एक प्लेट लिया, उसमें थोड़ा सा घी लगा देंगे ताकि जो यहाँ पर मिश्रण है ना वो बिल्कुल भी इसमें चिपके नहीं। ये स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा चिपकेगा आपके हाथों में, और आप ना इसे ओवर कुक ना करें, मतलब बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करें, नहीं तो जो हमारी मिठाई है ना वो हार्ड बनेगी। तो आप देख सकते हैं अभी ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है, तो मैं इसे दो तीन मिनट के बाद यहाँ पर मिक्स करूँगी। लेकिन हाँ, यहाँ पर इसे अभी पूरा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा ही ठंडा करना है। जब तक ये ठंडा हो रहा है हम इधर अपनी चाशनी बना करके तैयार कर लेते हैं। तो मैंने इधर कढ़ाई चढ़ा दिया है गैस पे, उसमें ऐड कर रही हूँ एक कप भर करके चीनी और इसके साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप पानी।
और एक चुटकी मैं यहाँ पर केसर ऐड कर रही हूँ जस्ट कलर के लिए। और यहाँ पर हमें ना तब तक के लिए चाशनी को पकाना है ना जब तक कि चीनी इसमें अच्छे से घुल मिल ना जाए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी वगैरह कुछ भी नहीं करनी है। और फ्लेम को भी मैंने यहाँ पर लो करके छोड़ दिया है और ये जो सूजी वाला मिक्सचर है ना ये भी थोड़ा सा ठंडा हो गया है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून भर करके मिल्क पाउडर। इतना ही मिल्क पाउडर ऐड करना है, इससे ज़्यादा नहीं ऐड करना है। और इसमें कुछ भी सोडा या फिर बेकिंग पाउडर कुछ भी नहीं ऐड करना है। सूजी से हम बना रहे हैं ना तो जैसे हम इसे तलेंगे ना ये बहुत ही अच्छे से फूल जाएँगी। अगर आप इसमें सोडा, बेकिंग पाउडर कुछ भी ऐड करते हैं ना तो ये फटने लगेंगी, तो इसे कुछ भी ऐड नहीं करना है यहाँ पर। अब हमें क्या करना है ना, इसे मसलते मसलते एकदम चिकना कर लेना है। पाँच से सात मिनट आपको यहाँ पर लग जाएँगे। आपको यहाँ पर इसे तब तक के लिए मसलना है ना जब तक कि एकदम ये चिकना स्मूथ ना हो जाए। बीच बीच में मैं इधर चाशनी भी चला रही हूँ। अगर ये आपके हाथों में बहुत ज़्यादा चिपके ना तो आप अपने हाथों में थोड़ा सा घी या फिर तेल लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पर मिक्सचर बहुत ज़्यादा गीला लगे तो आप इसमें एक दो चम्मच मैदा ऐड कर सकते हैं। लेकिन सूजी यहाँ पर मत ऐड कीजिएगा क्योंकि सूजी से फिर दानेदार वाला टेक्सचर आ जाएगा यहाँ पर, तो आप मैदा ही ऐड कीजिएगा अगर आपको लगे गीला है तो, अदरवाइज ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पर इसे टोटल पाँच से सात मिनट तक के लिए मसला है और ये देखिए कैसे एकदम स्मूथ चिकना हो गया, एकदम डो के फॉर्म में आ गया है। तो मैं इसकी यहाँ पर एक पेड़ी बना करके देख रही हूँ। देखिए बिल्कुल भी कहीं से फट नहीं रहा है। सूजी से बना रही हूँ ना तो ये कहीं से भी फटना नहीं चाहिए, आपको इतना इसे स्मूथ और चिकना कर लेना है। और इधर जो चाशनी है ना हमारी ऑलमोस्ट बन करके तैयार हो गई है। देखिए चीनी अच्छे से घुल गया है। तो मैं इसमें हाफ टी स्पून के करीब हरी इलायची का पाउडर ऐड कर रही हूँ। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चाशनी को हम यहाँ पर उतार के रख देंगे। चाशनी को हमें ठंडा कर लेना है। और इधर मैंने रसभरा को फ्राई करने के लिए तेल भी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। और ये जो रसभरी है इसे ना आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। मैं यहाँ पर आज इसे पेड़ी का शेप में बना रही हूँ, लेकिन हाँ गोल गोल मत बनाइएगा। अगर गोल गोल बनाएंगे ना तो ये फ्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, अंदर से थोड़ा कच्चा भी रह जाएगा क्योंकि ये गुलाब जामुन नहीं है। तो कोशिश कीजिएगा छोटे साइज़ में और चपटे साइज़ में बनाने की। आप इसे गोल गोल नहीं बना सकते गुलाब जामुन की तरह। और देखिए तेल यहाँ पर थोड़ा गर्म होना चाहिए, जैसे कि हम गुलाब जामुन तलते हैं ना वो एकदम हल्का गर्म होता है, यहाँ पर उससे ज़्यादा तेज़ गर्म होना चाहिए। मैंने यहाँ पर एक छोटा सा टुकड़ा ऐड किया जिसे मैं देख सकूँ कि फट तो नहीं रहा। अगर फटे ना तो आप इसमें मैदा ऐड कर लीजिएगा एक चम्मच के करीब। मेरा वाला यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। फ्लेम को एकदम लो कर देंगे अभी। तेल जब एक बार थोड़ा सा गर्म हो जाए ना, आप यहाँ पर ये रसभरा डालें, फ्लेम को एकदम लो कर दें। उसके बाद आप इसे दोनों साइड अलटते पलटते सिकने दें जब तक कि इसमें एक अच्छा सुनहरा कलर ना आ जाए। स्टार्टिंग में आप इसे दो तीन मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ दें, बिल्कुल ना चलाएं क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, सूजी की है ना तो ये टूट भी सकती है। लेकिन हाँ ध्यान रहे फ्लेम को एकदम लो पे ही रखना है, नहीं तो ये अंदर से कच्ची रह जाएंगी। और आप देखिए इसमें कितना प्यारा बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है।
अगर ये थोड़ी बहुत फटे भी ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरी यहाँ पर एक तो मुझे लगा कि फट गया है थोड़ा सा। और हाँ, जब आपको इसे चाशनी में ऐड करना होना, चाशनी अच्छा ठंडा होना चाहिए। गरम गरम चाशनी में बिल्कुल मत ऐड कीजिएगा, नहीं तो ये अंदर तक रस को पियेंगे ही नहीं। और अभी मैं इधर दूसरा बैच भी फ्राई कर रही हूँ। तो इतने से मतलब एक कप सूजी से ना तकरीबन आपकी 25 यहाँ पर रसभरा बन कर के तैयार हो जाती है। चाशनी तो कम भी हो गई थी मेरी, तो मैंने यहाँ पर हाफ़ ही बनाया हुआ है। अभी हाफ़ मिक्सचर बचा हुआ है बनाने के लिए। और चाशनी में डालने के बाद आप इसे दो तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें ताकि इसमें अच्छे से रस को एब्जॉर्ब हो जाए। ये मैंने सबसे स्टार्टिंग में डाला था तो ये अच्छे से फूल गई हैं और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गई हैं। अभी तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, हाफ़ एन आवर ही हुआ है, तो मैंने सोचा मैं यहाँ पर कट करके देख ही लेती हूँ, क्योंकि मुझसे ना इस तरह की चीज़ों में बिल्कुल इंतज़ार नहीं होता। मुझे लगता है देख लूँ कि कैसा बना है, परफेक्ट बना है या नहीं। तो आप देख सकते हैं अभी ये कितनी ज़्यादा जूसी और एकदम सॉफ्ट लग रही है। और हाँ, बिल्कुल भी ऐसा मत सोचिएगा ना कि ये सूजी से बनाई है तो पूरा टेस्ट सूजी का आएगा, बिल्कुल भी नहीं आएगा। बहुत ही ज़्यादा नरम बनती है। हाँ, मावे का टेस्ट तो नहीं आता है इससे, लेकिन सूजी का भी है, ये बिल्कुल आपको पता ही नहीं चलेगा खा करके, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो आप इसे एक बार घर में ज़रूर से बना करके देखिएगा। हाफ कप का ही बनाइएगा स्टार्टिंग में, लेकिन ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से और घर के बेसिक सामान से बन भी जाती है। कैसी लगी आज की ये वीडियो मुझे कमेंट करके बताइएगा। अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।